हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे vlookup। Vlookup एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है एक्सेल के अंदर और बहुत ज़्यादा यूज़फुल भी है। मुझसे कई लोग पूछते हैं vlookup है क्या। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, vlookup जो है, अगर मेरे पास 1000 वैल्यूज़ हैं और उसमें से मुझे 250 वैल्यूज़ निकालनी है तो उस वैल्यू को निकालने के लिए vlookup का यूज़ करते हैं। मेरे पास एग्जाम्पल के लिए कॉलम नंबर 1 है जिसके अंदर मैंने सीरियल नंबर लिखे हुए हैं, कॉलम नंबर 2 है जिसके अंदर मैंने सबके नाम लिखे हुए हैं, कॉलम नंबर 3 में मंथ लिखे हुए हैं जो मेरा मेन हेडिंग्स है। कुल मिला के मैंने 131 वैल्यू लिखी हुई है, 100 से 131 तक, कुछ भी नंबर हो सकता है। लुकअप, मुझे इन वैल्यूज़ के सामने की जो वैल्यू है वो निकालनी है। तो बड़ा सिंपल है लुकअप सीखना, चलिए सीखते हैं। सबसे पहले हम फॉर्मूला लगाएंगे, equal sign VLookup bracket start lookup value. Lookup value वो होती है जो मुझे वैल्यू ढूंढनी है। मुझे कौन सी वैल्यू ढूंढनी है, 115 E5 जो वैल्यू है 115 इस लिस्ट के अंदर ढूंढनी है। तो लुकअप वैल्यू वो हो गई जो मुझे इस लिस्ट के अंदर ढूंढनी है, जो मैंने यहाँ लिखी हुई है, E5 comma. नीचे लिखा है टेबल एरे, देखिए नीचे लिखा आता है यहाँ पे टेबल एरे। टेबल एरे की वैल्यू कहाँ ढूंढनी है, कौन सी लिस्ट में ढूंढनी है मेरे को, मेरी रेंज कहाँ से कहाँ तक की है। मैंने यहाँ से रेंज सेलेक्ट करी A3 से लेके C35 तक, ये मेरी रेंज हो गई जिसके अंदर मुझे vlookup वाली वैल्यू ढूंढनी है, E5 जो वैल्यू है, comma column index number. Column index number क्या होता है कि मेरे को वैल्यू ढूंढनी है 115, 115 वैल्यू ढूंढ ली, सपोज 115 जो भी वैल्यू होगी उसके सामने कौन सा कॉलम आए, कॉलम नंबर 2 की वैल्यू आए या कॉलम नंबर 3 की वैल्यू आए। मैं चाहता हूँ कॉलम नंबर 2 की वैल्यू आए, कॉमा। तो दो ऑप्शन होते हैं, ट्रू एंड फॉल्स। हमको हमेशा यूज़ करना है फॉल्स एग्जैक्ट मैच के लिए, कि मेरी वैल्यू बिल्कुल एग्जैक्ट मैच वही वाली आए जो लिखी हुई है। एग्जैक्ट मैच लिख दीजिए या फॉल्स लिख सकते हैं आप, और उसको ब्रैकेट को बंद कर दीजिए। जैसे ही आप एंटर करेंगे प्रेस, देखेंगे यहाँ पे 115 नंबर पे नाम आ गया सिद्धांत, जो मैं ढूंढना था। सेम फंडा मेरे को चाहिए 125 के अंदर। इसमें एक चीज़ और सीखने वाली है, देखिए अगर मैं इसको ड्रैग करता हूँ नीचे तक वैल्यू आपकी सब आ गई, 135 नहीं आई। 135 क्यों नहीं आई? क्योंकि मेरे पास वैल्यू ही 131 तक है। जो वैल्यू इसमें नहीं मिलेगी वो उसको not applicable दिखा देगा, जो वैल्यू इसके अंदर नहीं है। एक चीज़ और सीखने वाली इसके अंदर सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी आप A3 जो आपने कॉलम इंडेक्स से पहले जो नंबर आपने एरे लिया है उसके शुरू में डॉलर साइन लगा देंगे, जो इन टेबल एरे के जो रेंज है उसको लॉक कर दे, ताकि आगे हम इसकी वैल्यू को नीचे तक खींचते हैं, ड्रैग करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम ना आए। ये इसको मैंने ड्रैग किया, अगर मैं वैल्यू 100 भी लूँगा तो भी मेरे को दिक्कत नहीं आएगी। देखिए अपने आप लिखा गया विशाल शर्मा। इसके अलावा अगर मेरे को मंथ चाहिए तो मंथ के लिए इक्वल VLOOKUP bracket start, जो वैल्यू ढूंढनी है 115 कॉमा टेबल इंडेक्स, आपका टेबल आ गया, कॉमा 3, कॉलम नंबर 3 ढूंढना है मेरे को, comma false, FALSE FALSE false, bracket बंद, एंटर करेंगे तो आपका मंथ्स भी आ गए। आप उसको ड्रैग कीजिए, सारी वैल्यू आपको अपने आप मिल जाएगी। 100 वाली क्यों नहीं आई? क्योंकि हमने यहाँ पे डॉलर साइन नहीं लगाया था। देखिए उसकी रेंज यहाँ से स्टार्ट हुई है। देखिए इस चीज़ का सॉल्यूशन हमारे पास डॉलर साइन से है। डॉलर साइन लगाएंगे, आप ड्रैग करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। Thank you so much, have a nice day, bye.